स्मार्ट फोन हमारी दैनिक जिल्गी का बहुत जरूरी हिस्ता बन गया है हमारे बहुत साड़े जरूरी काम इस छोटी सी डिवाइस के जरिये होते हैं ऐसे में इसका दुरुस्त रहना बहुत जरूरी हो जाता है जिसकी लिए फोन बनाने वाली कमपनी समय समय पर अपडेट जारी करती रहती है अपडेट आने पर आपके फोन में इसका नोटिसिकेशन भी दिखाता है कि नया अपडेट आ चुका है बहुत से लोग तो तभी नए अपडेट को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेते हैं लेकिन कुछ लोग इसे अंदेखा कर देते हैं अगर आप भी ऐसा करते हैं तो ये ख़बर खास तोर पर आपके लिए हैं स्मार्टफोन सौफ्वेर अपडेट दो तरह के होते हैं पहला होता है वर्जन अपडेट और दूसरा सिक्योर्टी या इंक्रिमेंडल अपडेट ये दोनों ही आपके स्मार्टफोन के लिए बेहत जरूरी होते हैं हाला कि वर्जन अपडेट का साइज थोड़ा बड़ा होता है लेकिन इसमें यूजर्स को बहुत सारे नए फीचर्स भी मिलते हैं और स्मार्टफोन इंटरफेस में भी बदलाव देखने को मिलता है वहीं सिक्योर्टी अपडेट साइज में छोटे होते हैं और बग्स को फिक्स करने का काम करते हैं आम भाशा में कहें तो यह आपके स्मार्टफोन की सुरक्षा को बढ़ाते हैं आपने देखा होगा कि कुछ समय बाद स्मार्टफोन स्लो वर्क करने लगता है ऐसे में कंपनी इसको दुरुस्ट करने के लिए नियमित अंतराल पर सॉफ्वेर अपडेट जारी करती रहती है इस तरह के कई सॉफ्वेर अपडेट फोन की स्पीड और पर्फॉर्मेंस में स्कुधार करते हैं